पूल स्लेब उस लेक्चर्स जो असी NCRT पेटरंद एकोर्डिंगली रिकॉर्ड करवाये हुए हन जिदे विच सारे बोर्ड स्लेबग कवर्ड है CBSC बोर्ड और सारे स्टेट बोर्ड स्लेबग आसी कवर करके चल रहे हैं जिदे विच ए सारे lectures तो अनू full HD form दे विच तो अड़े mobile दे उपपर तो अड़े computer दे उपपर तो अड़े laptop दे उपपर साड़ी google drive दे थू, pen drive दे थू या साड़ी mobile app दे थू जो साड़ी play store दे भी available है और apple users दे लई वी जो iPhone users ने उना वस्ते वी साड़ी को ले option available है तो उसी ये सारे lectures दे प्राइसी screen दे देख रहे हो जिदे विच तो अनू सारे इस लेबल्स दे lectures full HD form दे विच मिलनगे नाली साड़े live doubt clearing sessions भी मिलनगे और नाली यासी online tests जड़े असी conduct करांगे ओधा भी तो अनू benefit मिलेगा ते नाल असी test दी जड़े साड़े expert teacher discussions करेंगे वह यह ज़े विच included ने कि साड़ा जो chapter number one तो अड़े नाल discussion हो नहीं है हो नहीं है basic concepts of accounting ठीक है जी अच्छान बेटे जड़े साड़ा chapter number one है ठीक है उन्हों अपर किन्दे topics ते विच डिवाइड कर रहे है चैप्टर number one नू असी बेटे six topics ते विच डिवाइड कर रहे है मुला first topic तो अड़ेनाल जड़े मेरी discussion होएगी basic concepts of accounting दे अंदर पहला chapter तो अड़ेनाल में discussion करांगा meaning of bookkeeping and accounting and its difference पतला पहला आपा तो अनू bookkeeping समझा मांगे bookkeeping तो बात तो अड़ेनाल accounts की होँद है ओधी discussion करांगे और फिर bookkeeping और accounting दे विच की difference होँद है फिर आपा ओधी discussion करांगे ठीक है ऐसा अड़ा chapter number one दे अंदर first topic होएगा ठीक है अज़ा बेटे second topic होँद की होएगा कि जदो आपा accounting नू समझा लवाँगे फिर आपा एक तो अड़े सामने accounting cycle अखे प्रपेर करांगे फिर तो अड़ेनाल accounting cycle भी में discussion करांगा कि accounting cycle की चीज़ होंदी होंदी है assumptions ता मतलब होंदा हो है कि जदो एक accountant accounting entries डालेगा या accountant classification करेगा ledger accounts दे अंदर या summarizing करेगा trial balance दे अंदर ता अपने दिमाग देवेच तेन assumptions नू बठा के चल देगा और तेन assumptions में तो अड़ेना discussion करांगा going concern, consistency and accrual basis clear हो ही जीच और असाड़ topic number केड़ा होएगा third then अपने अपने अकाउंट्स दे roots नू strong करना है अगर आपने concepts नू strong करना है तो concepts of accounting आना बहुत जरूरी है इस concepts of accounting दे अनदर तो अड़ेनार में एक-एक करके सारे concepts दे डिसकेशन करांगा जिदे विच अपा prudence concept दी तो अड़ेनार discussion करांगे जिदे विच अपा तो अड़ेनार discussion करांगे dual aspect की ने होंदे substance over form की उन्दे उन्दे ने materiality concepts की उन्दे उन्दे एक एक करके साड़े सारे concepts जड़े होंगे business entity concept हो गया और सारी discussion जड़ी होएगी इस concepts ते भीचे होएगी then मेटे fifth topic जो इस chapter दो होएगा ओने विश मैं तो नहीं समझाऊंगा कि assets की उन्दियाने liabilities की उन्दियाने और and its types पतलब आपा assets नो कहला समझाएंगे कि asset हुंदी की है और फिर आपा liabilities नो समझाएंगे कि liabilities की उन्दियाने then उस तो बाद किनी types of assets हुंदियाने और किनी types of subject की उन्दियाने liabilities हुंदियाने ठीक है जी और last discussion जो होएगी इस chapter दी होएगी meaning of expenses and incomes ठीक है कि expenses और expenditures एक word थे हो रहा हुंदा हुंद है expenditures normally मतलब कि जो person हुंदे है यापा अगर commerce field नहीं है ता इसी expense और expenditure नो कोई मालना नहीं है जनकी बेटे expenses और expenditures ते विछ difference हुंदा हुंदे और त्वाडिना में थे discussion करांगा कि expenses की हुंदे है ते expenditures की हुंदे है और फिर incomes की हुंदियाने ये तो आडिना discussion होएगी और finally incomes और expenditures ने types की निया हुंदियाने और ये चीज़ बतलग जदो ये चे टापिक्स थी तो आडिना discussion आएगी फिर जाड़ा फर्स्ट चैप्टर कम्रीट होएगा basic concepts of accounting accounting equation नो बेटे समझे अनवास्ते जिड़ा पा basic concepts थे अंदर assets नो समझे है ना और liabilities थी जड़ी तो आडिना discussion होई है assets और liabilities ज्यादा ब्राड थे विच में तो डिनार assets बोलियां सीखियां कि की हुंदियाने अब पहलू उस concept नो यह आंच रखने कि assets assets equals to उन देखो basically accounting equation दा जो सारा concept है ना और double entry bookkeeping ते है मैं from the very beginning तो आनुसारा कुछ समझा रहे हैं कि जड़ा accounting equation दा बेस है ना ओ पेटे double entry bookkeeping और double entry bookkeeping दे अंदर अजी तो आडिना discussion कीती सीगी कि अगर one-sided effect अगर 50,000 रुपीज दा है second sided effect भी की होएगा 50,000 मतलब one side अगर मैंनो for example debit 50,000 करना है तो इट शुड़ भी credited 50,000 मतलब कि अगर one-sided 50,000 है तो second side भी 50,000 होएगा एदा मतलब यह हो गया कि अगर मैं कोई transaction रिकार्ड कर रहे हैं ता अगर उस transaction दे नाल one-sided मेरी assets दे उपर कोई फरक पार रहे है तो second sided बेड़े मेरी liabilities दे उपर भी कोई ना कोई फरक पार रहे होएगा for example for example कि मैं अगर for example credit दे उपर goods purchase कर रहे हैं यह example दो डिनाल में रहे हैं कि purchase goods worth रूपीज 50,000 from Mr. Ram असी Mr. Ram दे को लो 50,000 रूपीज दे उपर पर purchase कर रहे हैं अगर Mr. Ram दे को लो असी goods credit दे पर purchase करांगे उन तो सी दस्व की हो लग गया मेरे को एक ता मेरे को स्टॉक इंक्रीज होएगा ठीक है स्टॉक विल भी इंक्रीस्ट और सेकिंड इफेक्ट बेटे की होएगा लिविल्टी इस विल आल सो भी इंक्रीसिस क्योंकि ऐसी Mr. Ram को लो जड़ियां goods purchase कर रहे हैं और credit दे कर रहे हैं अच्छा एक चीज में तो अडेनाल इस ट्रम शुरू हों तो पहला discussion करता हूँ कि अगर किसी transaction देनाल किसी परसंदा नेम आयंदा है ना ता उस transaction नो आपाय मन देया इट इस अ credit nature transaction अगर किसी transaction देनाल सिरफ परसंदा नेम होंदे then that transaction is considered as credit nature transaction for example purchased goods from Mr. Ram Mr. Ram देखो लो goods purchase कीती हैं गई है उन देखो परसंदा नेम आ रहे हैं न Mr. Ram लेर हो रही है मतलब अच्छी goods purchase कीती हैं Mr. Ram देखो लो तब परसंदा नेम रिफलेक्ट हो रहे हैं और परसंदा नेम अगर रिफलेक्ट हो गया cash word विच नहीं आया सिर्फ परसंदा नेम रिफलेक्शन जा रहे है एदा मतलब that is a credit nature transaction और आप अनों credit nature दे अपने books दे विच रिकॉर्ड करांगे clear हो रहे हैं अच्छा फिर दुबारा मैं next transaction बोल रहे हैं purchase goods worth रुपीज 50,000 from Mr. Ram in cash उन्दे को इते वर्ड की आ रहे है परसंदा नेम भी आ रहे है किसी किदे को लो goods करीदी है Mr. Ram को लो पर नाल दी नाल बेटे examiner नहीं भी बोलता कि मैं कितना करीदी हैं किस mode of payment मैं mode of payment भी उनने describe कर थी cash एरा मतलब असी goods purchase कितियाने Mr. Ram दे को लो in cash उन्दा मतलब मैं payment दी भी उन्ने description देती है कि payment कितना होई है cash दे थरू ता मतलब है credit nature transaction नहीं है अगर transaction दे अंदर cash word आ गया ना फिर परसंदा नेम चाहे आए चाहे ना आए it is totally irrelevant It is a cash nature transaction if cash word shown in the transaction अगर cash word transaction दे अंदर आ रहे है ता हो transaction कदी वी credit नहीं होएगी यो cash होएगी चाहे परसंदा नेम आगया अच्छा अगर कुछ भी नहीं लिखे हो या सिरफ इनी काल लिख रहे है purchase goods worth rupees 50,000 एला मतलब बिटे की होएगी cash transaction मतलब कि तिन तरहां transactions होगी है आप आयनू journal दे विच भी ते आंच रखने और accounting equation कर दे विच भी ते आंच रखने purchase goods worth rupees 50,000 नहीं कुछ लिखे हो ने अला मतलब cash transaction है असी cash pay कार चुके हैं इस purchases था second number purchase goods worth rupees 50,000 from Mr. Ram in cash अला मतलब every cash transaction है असी cash pay कार चुके हैं purchases against third purchase goods worth rupees 50,000 from Mr. Ram अला मतलब बिटे सिरफ परसंदा नेम आ रहे है cash वर्ड विच नहीं आ रहे है credit transaction होईगी credit nature transaction ले रहे है जीज हुन आपा दुबारा उसी example दे आईए purchase goods from Mr. Ram rupees 50,000 हुन दो सो credit transaction होई credit nature transaction क्योंकि cash नहीं आ रहे है विच सिरफ परसंदा नेम आ रहे है तिसे credit nature अच्छा अगर credit nature transaction होई मैं Mr. Ram नू अदा मतलब पैसे देने है मैं credit उदारते purchase कीता है ना Mr. Ram को लो अदा मतलब बिटे की effect होएगा मेरा one-sided effect की होएगा कि मेरे को goods आई हैं मेरा stock increase हो गया और second effect की होएगा कि मैं Mr. Ram नू पैसे देने है क्योंकि मैं cash नहीं बेगी था तब Mr. Ram मेरा की reflect होएगा liability Mr. Ram as a creditor shown on liability side in balance sheet और stock, stock debit what comes in जो stock मेरे को ला चुक है it would be shown on the asset side in the balance sheet मतलब मेरी एक asset raise हो रही है, मेरा stock raise हो रही है और नादी नार मेरी एक liability भी raise हो रही है और मैं अपनी asset side अगर 50,000 ते stock नू ले के होँगा तो मैंनो Mr. Ram नू भी liability side as a creditor रखना पेगा 50,000 रुपीज हाँ जी बिटे उन आपा topic number one ती तो डिना discussion कर देया topic number one की सीगा साड़ा, basic discussion of journal and types of accounts ठीक है, अपा पहला बिटे journal नू समझीए कि journal है की सीगा मैं तो अनू समझाया सीगा, साड़ा थोड़ा जल्दी होएगा मैं तो अनू समझाया सीगा की जदो साड़ी transactions, after the identification of transactions, then we will proceed to recording of identified transactions मतलब की जदो आपा transactions नो identified कार लने है, then उस तो बार अगला step जो साड़ा सीगा और recording सीगा और मैं तो अनू समझाया सीगा, बिटे recording of identified transaction कि थे होनी आने, journal book ने अंदर मतलब की जर्नल एक ऐसी book है, अपा simplified language पढ़िए, कि transactions ने जिदना ही होना है न, ता सब तो पहलना इफेक्ट केड़ी book ने होते होना है, journal book जो मतलब की first instance, सब तो पहलना जड़ी recording होएगी, और केड़ी book ने अंदर होएगी, journal book मतलब की, जि मैं for example, हुन first April नो financial year शुरू होगया, हुन तुसी आज़ान अकाउंटेंट हो थे हो, first April, हुन first April नो for example की तो आनो information suppose कर रहागी, तो रहे तोड़ा 10 वज़ दा reporting time है, तुसी 10 वज़ चलेगे, अपनी सीर्टे बैठ गे, हुन तो आने को 17 वज़ एक message आनदा है कि पाई साब इतना है कि यसी 2 लाख रुपे दिया प्रचेजिस कर लिया, तो आनो intimation आगी, ठीक है, बेल आगया तो आनो, कि 2 लाख रुपीज दिया प्रचेजिस है, उन 2 लाख रुपीज नो बेटे तुसी होते बैठे बैठे तो सो केडी बुक्ते विच रिकॉर्ड कर अचा हुन तुसी ओ, अकाउंटेंट अगर तुसी ओ थे बैठे वेजी के, सवा दस बचेजिस आईया, तू लाख रुपीज दिया, तुसी ओंदी स्पोर्ट रिकॉर्डिंग किती, ना ली तो आनो, फॉर एक्जामपल, एक होर बेल आ गया कि हाँजी, पाई साब असी ए फिर तुसी ओनो, मैसेज आया, कि असी सैलरीज पे कारतिया ने, दा सजार प्या, फिर तुसी ओंदी स्पोर्ट रिकॉर्डिंग किती, जर्नल बुक दे अंदर, अच्छा फिर तु अनो, स्पोज करो कि, तु अनो, मैसेज आया, कि हाँजी, असी कोई ना, मशीनरी पर चे बैठे हो यह, तो आडे मोनीटर दे अंदर, तो आडे सिस्टम दे अंदर, आडे लैप टॉप यां कम्प्यूटर दे अंदर, डेस्क टॉप दे अंदर, एक ऐसी बुक हमेशा, मिनिमाईजेशन दे विच यां मैक्सिमाईजेशन दे विच ओपन रहेगी, कि जिन्हों अपना आडा फ़ानी ट्रांसेक्शन ने कि अदो आया ना, समय दे विचीच, ऊज़़ो ट्रांसेक्शन नहीं आई, तुस्य नहीं मिनिमाईज कर दोगे, कुछ हो, अपना काम करना शुरू कर दोगे, फिर और ही जीच, फिर जिढ्ने ही ट्रांसेक्शन आई, फिर तुस् प्रशेज किती है दास जार दी ऐसी सेलरी पे किती है ट्रांसेक्शन आई आ रही है तो अड़े को फिर इनना टाइम नहीं नहीं आगा कि बार बार तो आड़े हमेशा टर्मीनल दे उपर ओपर ओपन ही रहेगी प्लेयर हो दी और वो बुक दा नाम की वहेगा जर्नल बुक और उन दी स्पोर्ट तुसी ओदे विच बिटक की पास करनी है शुरू कारतों के जर्नल एंट्रीस मतलब तुसी रिकार्डिंग उन दी स्पोर्ट रखोगे मतलब कि असी यह बोल सकते हैं कि जर्नल बुक है जिनने पूरा दिन ओपन रहन है जिनी देर तक और्गनाइजे हम आपके साथ एक न्यू चैप्टर की डिसकेशन करेंगे ठीक है अब लेजर क्या होता है लेजर प्रिटा है हमारी एक प्रिंसिपल लुक है जैसे हमने लास्ट लेक्चर में डिसकेशन की है कि जर्नल को हमने जब भी अकाउंटेंसी में या हमने जब प्रोसेस ओप लेजर लिए और प्र भी उसका नाम था एंट्री ठीक है तो उसको हमने जर्नल बुक में रिकौड किया था अब जर्नल बुक में जूब हमारी सबी एंट्री से रिकॉर्ड हो जाती है हम वहारा आगे काम क्या होता है इसको मैंनेगर है एक एक जाम पल एक ज़मशन आपने परड़क्स पराजमेश करने शुरू कर दिया मेगी परिचिस की आपने टॉमोटो केशप परजैज की लिए हार्बिग पराज कीbus रूम कुछ टार्क परचेस किये, कुछ आपने सॉप्स परचेस किये, कुछ आपने टूथ परचेस किये, ठीक है ऐसे वराइटी ओफ प्रोडक्स आपने हेर ड्रॉयर परचेस किये, शैंपू परचेस किये, आपने बहुत सारे प्रोडक्स को परचेस किये, जो किचन में भी आपके वॉस रूम में भी यूज होने वाले है रेडी रूम में यूज होने वाले है तो मतलब कि आपने वराइटी आप प्रोड़क्स को जब आप परच्थिस करते हो रुनाइज़ फ्रेश में जा के तो आपको वो एक छोटी सी वो देते हैं अपना बास्किट देते हैं तो basket में आप सभी products को वहां पे डाल के फिर आप अपने वहां पे cash counter पे आते हो तो cash counter पे उसकी counting करते हैं और आप से वह polything अगर आपके पास है तो ठीक है अगर नहीं आए तो वह polybag जो है उसके भी charges include करके आपको एक polybag में वह सब कुछ डाल के दे रहते हैं ठीक है तो जब आप घर पे आते हो ठीक है जब आप उसको घर पे लेके आते हो तो घर पे लेके आने के बाद आपका काम क्या होना शुरू हो जाता है कि जो kitchen के related products हैं for example मैकी है ठीक है वो kitchen में जानी चाहिए आपने कुछ मसाला प्रचेस की है कोई आपने MDH के मसाले जोगे कोई आपने salt प्रचेस की है या जो भी मतलब की healthy प्रचेस की है जो भी आपके refined प्रचेस की है जो भी kitchen में यूज होने वाले products हैं वो आपको polythin में से निकालके आप कहां पे shift करते हो kitchen में अच्छा for example heart peak हो गया, soaps हो गया, toothbrushes हो गया, toothpaste हो गया, यह आप कहां पे रखते हो washroom में ठीक है और then उसके बाद को जो products आपके personal है उसको आप अपने bedroom में रखते हो ठीक है जो आपके मतलब की जिस जिस जगा पे जो जो products जाने चाहिए आप वहां वह पे उनकी classification करके products को रखना शुरू कर देते हो आज हम आपके साथ एक new chapter की discussion करेंगे, that is a trial balance, ठीक है, तो trial balance basically क्या है, इसको हम list of ledger account balances भी बोलते है, देखो recently जो आपने chapter video lectures देखे आएंगे, जिसमें आपने ledger के chapter को मैंने आपसे broad में discussion की थी, plus हमने कुछ उसके practice questions भी किये थे, तो ledger में basically हमने क्या किया था, कि जब हमारे recording होने के बाद, जब हम transactions को अलग-अलग accounts में उसको क्या कर रहे थे, classified, अब जब हमने ledger accounts में अपनी सभी transactions को, जो recorded transactions थी, मतलब journal से मैंने ledger book में उसको transfer किया था, मतलब posting की थी, जहां पे हमने technical word को use किया था, तो अब classification होने के बाद, मतलब जब हमारे पास sales का data पुरा record हो गया, sales account में, purchases का data purchases account में चला गया, then उसके बाद printing stationery का, जो है, वो printing stationery में चला गया, हमने सभी assets को record कर लिया, उनका हमने closing balance find out किया था, फिर हमने सारी liabilities को record करके, उनका closing balance find out किया था, then हमने कु accounts को हमने total किया, तो जो सारे accounts का basically जो total आ रहा है 31st March को year ending बे, अब वो सारे totals को, मतलब हमने ledger जो book है ना ledger, जो हमारी बहुत बड़ी book है, जिसमे principle book है, जिसमे हमने number of accounts को open किया हुए, अब हम वो सबी accounts की ना summary बनाने वाने है, वो तरह जैसे आपने कोई story बढ़ी, तो story क के बाद उसका एक moral होता है, या आप कोई business studies में कुछ पढ़ रहे हो तो उसका last में conclusion होता है, ठीक है, तो सारा जो niche word है, जो basically हमने journal में transactions को record किया है, ledger में हमने उसको classify किया है, ledger में classify होने के बाद, हमें ledger के जो balances निकलेंगे ना 31st March को, जैसे sales निकली, मान लो 80 lakh rupees की, purchases का balance आया, बेटे 50 lakh rupees, expenses का total हुआ 15 lakh rupees, हाँ जी बेटे, आज हम आपके साथ एक new chapter की discussion करते हैं, cash book, ठीक है, cash book में basically क्या है, इसके हम पूरे concept को समझते हैं, cash book के, और देन उसके बाद में आपको समझाओंगा topics to be discussed, इस chapter को हम कितने topics में divide कर सकते हैं, और देन उसके बाद बेटे हम इसके practice questions करेंगे, ठीक है, NCRT based questions की मेरी first preference होएगी, हम NCRT based questions को करेंगे, तो cash book होता गया है, देखो cash book मैंने आपसे previous discussions की हैं, कि सबसे पहले जब हम accounting में, जो हमारा accounting का जो process होता है, उसमें सबसे पहला काम होता है कि हमें transactions को identify करने हैं, ठीक है, transactions को identify करने के बाद, मतनब उसमें से में को business nature transactions देखनी होती है, जब हम business nature transactions को identify करते हैं, फिर हम उन transactions की क्या करते हैं, recording, और recording में हम कौन सी book में करते हैं, journal book में, ठीक है, और journal book में जब हम systematic recording करते हैं, rules के accordingly, और real account, nominal account और personal account के rules को हम follow करते हैं, इसलिए हम उसको systematic recording बोलते हैं, और systematic recording करने के बाद, हम recorded transactions कि का करते हैं classification और classification मैंने आपको समझाया था हम कौन सी book में कर रहे हैं लेजर बुक में तीक है और लेजर बुक में जब हम classification करतें हैं वहां पे हम number of accounts को open करते हैं जहां पर—— purchases account purchases get ền kaun free purchases account sales के लिए sales account cash के लिए cash account debtors के लिए debtors account plant and machinery account assets के अलग से काफी सरे accounts होएंगे, liabilities के अलग accounts होएंगे, expenses के अलग accounts होएंगे और हमारी incomes के अलग accounts होएंगे, और capital का मेरा अलग account होएगा तो मैंने को उसको separate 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 मैंने उनको क्या कर दिया classified into various accounts, ठीक है, जब हम ledger में accounts को classify करते हैं तो हमें entry का root कहां से पकड़ना होता है, मतलब एक वो transactions का root जो पकड़ना होता है, वो अपनी journal से पकड़ना होता है तो journal से हम transactions को ledger में लेके आती है, ठीक है, बट कई बार क्या होता है, कि कई वो business organizations जो होती है कि उसमें ना cash की transactions बहुत ज़्यादा quantity में ओनी चुरूआ जाती है, huge transactions जिसकों बहुते है Other subsidiary books, ठीक है, अच्छा जो subsidiary books थी हमारी accounting की, हमारी accounting की बिटे अगर subsidiary book है, वो हमारी ये cash book ये मैंने आप से previous chapter में सारी discussion over की है, कि cash book is the subsidiary book या subsidiary book of accounting ठीक है, और ledger book का basically एक part था, जिसको हम अलग से कर रहे हैं, जिसमें जितने भी cash inflows, cash outflows या bank के related जो transactions का inflows, outflows जाओ सारे सारे थे वो हमने separate cash book में सारा कुछ record कर दिया था, तो अब cash book के इलावा, अगर अच्छा, आपकी cash की transactions जादा होती हैं तो आप cash book लगाते हो, ठीक है, अगर आपकी cash के इलावा, for example, आपकी purchases की transaction increase हो जाएं, for example, आपकी sales की transactions increase हो जाएं, तो उनके लिए भी बेटे बेटर यही होता है कि हम ledger में purchases account बनाने की बजाएं, sales account बनाने की बजाएं, हम ledger book से बाहर एक purchase book लगा दें, एक sales book लगा दें, ताजो जब transactions की quantity increase हो, तो transactions हमारे पास जब ज़्यादा आ जाती हैं, तो बार बार हम journal क root से ना जाएं, क्योंकि journal से हम ledger की तरफ, जैसे हम journal में entry pass करते हैं, purchases की, फिर उसको ledger accounts में post करते हैं, तो ऐसा करने की बजाए हम सीधा ही purchases book में उसकी entry डाल दें, और अगर sales के related को यह transaction आई, तो सीधा ही हम उसकी sales book में entry डाल, मनलब transactions को record करने, इसका benefit यह होता है कि subsidiary book बन assuming जो पार्ट है कि पहले journal में, फिर उसके बाद लेजर में posting और लेजर में भी बहुत सारे accounts में से उसको identify करके कि मेरे को इस account में इसकी posting करनी है, तो वो जो सारा वो procedure है, वो खतम हो जाता है, सीधा transaction आई, अगर आपने cash book लगाई है, तो cash के related transaction सीधा cash book में जाएगी, उसकी कोई journal entry पास नहीं होएगी, और सीधा अगर आपकी purchases के related transaction आई, तो वो सीधा purchase book में चली गई, और अगर आपकी sales के related transaction आई, तो वो सीधा sales book में shift हो गई, ये subsidiary books मनाने का ना benefit होते है, ठीक है, जिसकारण हम अपनी accounting में subsidiary books को बनाते थे, अच्छा, अब cash book जो हमने की है, ज cash expenses हो, cash receipts हो, किसी भी way से पेटे आपको cash inflow, किसी भी way से आपका cash outflow हुआ, तो आपने अपनी subsidiary book cash book में उसको record किया, ठीक है, अजी पेटे, आज हम आपके साथ discussion करेंगे एक new chapter की, that is bank reconciliation statement, ठीक है, अब इस chapter को कितने topics में divide करना है, या इस chapter के अंदर क्या होईगा, इस chapter के practical questions कितने होएंगे, इस chapter में amended cash book का जो topic है, ये सारी discussion हम आप से broad में करेंगे, पर उससे पहले मेरे को ये chapter के pros and cons आपके सामने clear करने होएंगे, कि ये chapter में है क्या, ठीक है, तो पहले मेरे को topics discuss करने से पहले, ये chapter एक बार आपको ये जो मैंने नाम लिखा chapter का बेसी करी, bank reconciliation statement, पहले हमने ये तीन words से समझ नहीं है, कि bank reconciliation statement, कि इसका मतलब क्या है, कि जब हमें ये bank reconciliation statement words हमें लगेगा, और हमें इसकी need हमें लगेगी कि bank reconciliation statement हमें क्यों बनानी है, उसके बाद मैं chapter को topics में divide करूँगा, और आपको फिर topics के नाम समझ लगने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि आपके हाथ में chapter का basic level है, तो मतलब ये हो गया, कि chapter को हम discussion करने से पहले chapter के name की discussion करेंगे, कि chapter का name बना कैसे, देखो बड़ी simple सी बात है, कि एक business organization है, तो हम सारा बढ़ रहे हैं पीछे से, कि हमारी जो accounting है, इसमें जो भी transactions record हो रही है, वो business nature transactions होनी चाहिए, बन्तब financial transactions होनी चाहिए, और which are expressed in monetary terms, कि money की involvement भी उसमें होनी चाहिए, तो जब हम इस चीज को identify करते हैं, जो हमारा पहला step का accounting का, कि transactions को identify करने के बाद हमने क्या करना था, उसकी recording, अच्छा, जब आपने business कोई शुरू किया, हम यहां से शुरू करते हैं, कि आपने मालो कोई business शुरू किया बताओ, आप जब business शुरू करोगे, उसके लिए एक प्रोप्राइटर को क्या लगानी पड़ती है, capital, an amount invested by the proprietor in the business concern is known as capital, ठीक है, capital है कैसी amount है, जो business का honor, जिसको हम प्रोप्राइटर भी बोल सिकते हैं, वो business में invest कर रहें, ठीक है, जो वो initially investment करता है business में, उसको हम capital बोलते है, ठीक है, अच्छा, मैं यहां से ही अपनी journey शुरू करूँगा, ठीक है, beginning से ही मैं journey स्टार्ट करूँगा, और होली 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 भी step by step मैं bankry conciliation statement में पहुंच जाऊँगा, तो आपको महसूस भी नहीं होएगा कि हो हो sir, ने bankry conciliation statement भी समझा थी, बिलकुल अराम से, ठिंट with cash, जब आप business start करोगे, तो business में आपको जो capital introduce करनी होएगी, वो capital किसी ना किसी form में introduce करनी है, चाहे वो cash में introduce करो, चाहे आप in kind capital को लेके आओ, चाहे आप furniture लेके आओ, चाहे आप stock की shape में लेके आओ, तो मैं यहां पे मान रहा हूँ, कि आपने business जो start किया, बिटे cash से start कि और आपने business में कितना पैसा invest किया, मान एतने है 13 lakh रुपीज, ठीक है, starting business with cash, रुपीज, 13 lakh, मतलब 13 lakh रुपे से मैंने business start कि, अब आप मेरे को ये बताओ, कि छोड़ो entry को, general entry को छोड़ो, in simple words, layman language, कि cash business में आया, ये business की क्या वनगी, asset वनगी, ठीक है, अगर इसको मैं अगर मैं अपनी double entry bookkeeping के point of view से सोच हो, कि business की एक liability वनी, ठीक है, मैंने accounting equation में भी आपको समझाया हुए, जिस liability को, internal liability को क्या बोलते है, capital, मतलब business की books में 13 lakh की क्या वन जाएगी, लेविज, ठीक है, और business की books में ही cash आ जाएगा, जो business की current assets है, basically, तो cash भी business में कितना generate हो गया, 15 lakh rupees, और as per the double entry bookkeeping, हमारी liability किससे equivalent हुई assets है, ठीक है, पड़ी simple सी बात है, अब जो business में cash आया, तो सारी transactions cash की form में होना जुरूरी थोड़ी होते हैं, वैसे भी बेटे demonetization का जमान है, और वैसे भी ये मोदी जी का time चल रहा है, इसमें government की हमेशा ये efforts हैं कि cash की transactions को minimize किया जा आपको याद होएगा जब demonetization होई थी, तो वहाँ पर basically किस चीज को और नोंने stoppage लगाई थी, cash transactions को, कि जादा से जादा जो transactions हैं वो आपकी bank के थू हो, वैसे भी income tax में provisions हैं, कि अगर आप जैसे for example, at this stage, आज के time तक, इसके बाद क्या होईगी, ये नहीं वालू मेरे को, क कि आज के दिन तक अगर आप 10,000 से उपर business की कोई cash transactions को, अगर cash में पे करते हो, it should be taxable intersection 43, or the income tax act 1961, तो 10,000 तक आप cash payments कर सकते हो, तो 10,000 से उपर आपने business की, अगर कोई भी transaction करनी है, तो वो आपको other than cash करनी बढ़ती है, चाहे आप online transactions करो, चाहे आप check के थू करो, चाहे आप यू पी आई के थू करो, चाहे आप pay tm wallets, या other phone pay wallets, इसके थू करो, ठीक है, उससे क्यों होता है basic अजी, government के ये क्यों measures होते हैं, कि cash की transactions को minimize करना, और bank की transactions को increase करना, क्योंकि bank की transactions होती है, ये हमेशा scanning में आती है, scanning मतलब bank की transactions का record बनते हैं, ठीक है कि आपने कितना वैसा deposit करवाया, आपने कितना वैसा withdraw करवाया, आपकी जो एक bank statement होती है, जिसको हम passbook बोलते हैं, ठीक है, तो वो passbook में आपकी वो सारी transactions का एक record बन जाता है, कि आपने बिजनस, आपने bank में पांच लाग और deposit करवाया, तो पांच लाग में से आपने क्या कुछ खर्चा, क्या तो वो bank का सारा record रहता है, और उस record से government को भी record मेल जाता है, कि हाँची कि बिजनस, इस person के business में इतनी sales हुई है, इतनी purchases हुई है, इतना profit margin होएगा, इतनी expenses हुई है, जिसकारण उनको income tax में या GST में उस person को जो scan करना होता है, वो easy हो जाता है अब हम आपके साथ है, आज एक new chapter की discussion करेंगे, जो है provisions and reserves, यह बहुत छोटा सा chapter है, जो एक lecture में हमारा complete हो जाएगा, और यह सारी theoretical discussion है, basically यह chapter नहीं है, यह आपका concept है, concept in the sense कि आपको यह पतावना चाहिए, कि provisions क्या होती है, reserves क्या होती है, इन दोनों में differences क्या होती है, provisions and reserves में, और how many types of reserves, ठीक है, यह आपको पता होना चाहिए, तो यह एक basically इसको एक chapter की shape में दे दिया जाता है, text books में, ठीक है, actual में इसको हम chapter नहीं मानते, यह basically एक pronunciation है, जिसके regarding मेरे को आपको समझाना है, कि provisions क्या होती है, reserves क्यों बनाए जाते हैं, और कितनी तरह की provisions होती है, औ तो आज हम इसकी एक discussion करते हैं, जो approximation एक lecture में हमारा यह सारा कुछ complete हो जाएगा, बिटे provisions क्या होता है, पैले provision को हम समझती है, provision होता है, in simple words में आपको समझाओ, with the purpose to face certain liabilities, आपके business में कुछ ऐसी liabilities होती हैं, जो certain है, for example, आप business कर रहे हो, sales कर रहे हो, sales से profit earn करोगे, और profit आ आपको कभी ना कभी, आज नी तो कल नी तो दो साल बात income tax देना पड़ेगा, तो income tax आपको मालूम है, यहामी कि मेरे को मेरी इतनी sales expectation है, पिछले साल मैंने इतनी sales की थी, इस बार मेरी इतनी sales होने की possibility है, और इतनी sales के ओपर मेरा इतना profit बनने की possibility है, और इतनी income के ओपर मे हमारी estimation चल रही है यह नहीं बोल रहा कि accurate आप calculate कर लोगे ठीग है ना हम accurate थोड़ी calculate करते हैं future forecast थोड़ी हम कर सकते हैं but estimation तो लगा सकते हैं प्रोजेक्टिड सेल्स के data को मतलब previous year की previous year की जो sales हैं उस data को pick करके हम उसकी projection तो कर सकते हैं ना estimation कर सकते हैं कि आने वाले टाइम में मेरा income tax कितना बनेगा और ये तो मतलब certain है ये तो निश्चित है कि आपको income tax तो pay करना ही पड़ेगा तो income tax की liability आने वाले टाइम में आपकी payable है हाँ ये sure नहीं है कि ये liability कितनी होएगी कितनी कम होएगी कितनी ज़्यादा होएगी but आप को मान लो जी कि एक expectation है आपकी एक probability है कि 10,000 पर हमारा income tax बनेगा तो फिर आप अपनी books में 10,000 की income tax की क्या बना लेते हो provision provision word मैंने आपको वहाँ पर भी समझाया था जब मैंने आपको journal की discussion की थी तो provision basically क्या होता है आपका पी का मतलब होता है probable आपके losses ठीक है या probable आपके ज और O का मतलब क्या होता है outflow funds ठीक है मतलब मैं ये बोल सकता हूँ कि P का मतलब probable events ठीक है आर का मतलब जिसका हम reliable estimate कर सकते है और O का मतलब क्या होता था outflow funds मतलब ये हो गया कि कुछ ऐसे expenses जो आने वाले time में मेरा payable है और ये certain है कि वो pay करना पड़ेगा उनको face करने के लिए आज ही हम अपने profit में से एक खर्चा book कर लेते हैं अपने profit को आज ही reduce करके बिठा लेते हैं और अपने mind को instruction दे देते हैं कि अगर आने वाले time में ये expense आया तो मैं already अपने profits में से ये पैसा निकाल के side पे रख चुका हूँ और मैं इस से volability को pay कर दूँ मैं इसको आपको ए कि आपने ना हर एक के घर में marriage occasions के invitations आते हैं ठीक है और on an average हम ये लगा के चलें कि वो marriage के जो invitations हैं कि जिसमें अब देखो free में तो नहीं ना marriage attend होती होती जो भी marriage होती है ये कोई free में थोड़ी जाएगा ठीक है ना वो अगला invitation देके गया चलो आज कल तो लोग what's up पर invitation द हो सकता थोड़ी what's up से पहले लोग specially वो sweets का डबा देके जाते थे और invitation होता था proper पूरा और डबे की value से आप judgment करते थे कि मेरे को इसको कितना शगन डालने है ऐसे होता ना यहाँ ही 500 का डबा है यार इसका मुलब कम से कम 500 तो डालना ही पड़ेगा नहीं तो 1100 तो डालेंग आपको कम से कम एक साल में माल लेते हैं 20,000 रुपीज सेपरेट रखना पड़ेगा माल लेते हैं ठीक है किसी को 1100 शगन डालना है किसी कोई 500 वाले भी होते हैं तो आपकी एक estimation है कि 20,000 रुपीज मैंने शगन का ना एक मैने अलग कर ले यार मैंने एक box लगा लिया जिसके पर मैंने लिख दिया कि शगन्स ठीक है जो मेरे को शगन देने हैं लोगों को अच्छा वो box में मैं हर महीने माल लो कि मैं 15,000 रुपे या 2000 रुपे पर मंद उसमें डाल देता हूं तो एक साल का मैं 24,000 डाल दूँगा जब भी कोई function आएगा कोई marriage आएगी या मेरे को शग शगन वाला जो हमारा envelope होता है उसमें डालके हम शगन दे आएंगे ठीक है क्योंकि हमने उसका separate box लगा दिया शगन box ठीक है अच्छा एक box ना हमने एक और separate से लगा दिया जो जिसके ओपर हमने लिख दिया यहां भी यार यह जब जरूरत पड़ी हम तब use करेंगे ठीक है उसमें भी आपने पान सो हजार प्र डालना शुरू कर दिया पर मंद उसके ओपर कुछ specific नहीं लिखा हुआ कि यह शगन के लिए use करने जो दूसरा वाला box है वो आपने वैसे ही रख दिया बस कि यार जब लगेगा ना हमारे को यार पैसे की जरूरत पड़ी है तब हम इस में से निकालेंगे और यूस कर लेंगे जो उसके ओपर कोई नाम नहीं लिखा हुए तो अब यह जो मैंने अब आप बताओ कि अगर आपको शगन डालने हैं यह तो first box ही चूज़ होएगा ना जिसके ओपर शगन लिखा हुए है शगन ceremonies money for शगन ceremonies यह शगन सिरफ आप शग यह जिस occasions यहां उपर सिदा लिखा हुएगा शगन तो जब भी आपको कहीं शगन डालना है तो आप first box को चूज़ करोगे जब भी आपको शगन के इलावा कुछ करने कुछ आपको पैसे की जरूरत पढ़ी ठीक है ना daily necessities में कोई पैसा जरूरत पढ़ गया तो आप second वाल यह ना आए ठीक है ना तो वो certain है और वो use भी कहां पर होना है सिर्फ शगन ceremonies पर दूसरे वाला box आप जहांवे मर्जी यूस कर सकते हो दूसरे वाले box के जो पैसे है ठीक है तो पहले वाला box जो specific certain liability को face करने के लिए बनाया गया ना उसको बोलते है बिटे provision ठीक है प्रोब tribal estimate भी है कि 20,000 के शगन डालने पढ़ सकते हैं और O का मतलब जब शगन डालके देंगे तो outflow funds हो गया that is a pro यह ना पी आर O का pro का मतलब यह मैंने आपको समझाया है यह मैंने खुद नहीं बनाया यह बैटे हमारे accounting standard number 29 जो provisions के ओपर हमारा accounting standard बना हुए issued by the institute of chartered accountants of India वहां प अतलब क्या होता है कि वीजन हम एक अपना वीजन ही fix करते हैं तो यह हमने प्रो का वीजन fix किया होता है तब ही यह प्रो वीजन हो जाती है विद्दा परपस्टू फेस सर्टेन लाइबिल्टीज हाज जी बेटाई आज हम आपके साथ एक new discussion करेंगे एक new chapter की discussion that is depreciation accounting ठीक है depreciation accounting के chapter को basically हम कितने topics में divide करेंगे 11th standard के slavers के accordingly बेटाई जो depreciation का chapter है इसमें मैंने इसके तीन topics बनाए ठीक है पहला topic जो है वो basic discussion मैं आपसे basic discussion करूंगा कि depreciation accounting होता क्या है depreciation की need क्यों राइस हो रही है causes के depreciation के ठीक है तो सारा concept हम आपसे explain करेंगे depreciation कौन सी fixed as tangible assets पे charge होती है ठीक है तो यह सारी basic discussion में हम coverage करेंगे जिसमें basically आपका theoretical part होएगा और plus मैं आपको जो slides हैं उसके थूँ भी आपको समझाऊंगा और जिसमें से आपके basically mcq level के questions हैं proof all questions हैं feeding the blanks questions हैं वो coverage हो सकती है ठीक है तो जो सारी basic discussion होएगी ना मेरी वो आपसे theoretical touch होएगी जिससे आपका concept जो है depreciation accounting का वो शाब हो जाएगा ठीक है तो first topic हमारा basic discussion होएगा second topic मेरा गया होएगा accounting treatment कि हमें accounting treatment करनी है depreciation accounting के और जब भी हमें accounting treatment करनी है as an accountant treatment तो हमें जब भी उसको deal करना है तो हमें journal entries के तुरू deal करना है ठीक है तो accounting treatment में आपको ये सिखाऊंगा कि हाँ जी journal entries हमने कैसे पास करनी है depreciation accounting की वैसे basically इसमें कुछ भी नया नहीं है जर्नल entries में ये already जो हमने जर्नल entries की आपसे discussion की हुई है जर्नल के chapter में उसी में से ही बस fixed assets और depreciation की entries को एक अलग से मेरे को रखना है अबस ठीक है हमाँ depreciation की finalize entry आपको सिखानी है जो PNL account में depreciation का effect चला जाती है ठीक है assets purchase करने की depreciation की और assets में installation charges जो होते हैं वो हमें as per accounting standard number 10 वो हमें capitalize करने हैं ये सारी discussion आपसे की हुई है तो जो भी वो जर्नल का वो जो सारा सुनुंदर था जो C था उसमें से मेरे को ये depreciation के related जो entries है assets purchase करने की depreciation डालने की PNL में depreciation के effects को डालने की वो सारी entries को अभी कठा करके इस chapter में आपको discussion करते हैं तो वो second आपारी जो आपसे topic की discussion होईगी accounting treatment ठीक है of depreciation accounting में हमें journal entries को कैसे पास करें तो उसके बार मिटें जो topic number third है methods of providing depreciation depreciation के कितने methods हैं मना basically जो हमारा practical question बनेगा वो इनी methods के basis पे बनेगा depreciation accounting के क्या methods हैं और basically हमारे दो methods है depreciation के कि हमें depreciation को कैसे डालने जब भी हमने फिक्स assets को purchase करना है तो उसके अपर depreciation को कैसे डालने उसके वैसे तो methods काफी होते हैं अगर आप CA course में जाओगे तो chartered accountancy के course में या आप कोई और professional courses में अगर आप देखोगे तो depreciation के काफी और भी methods होते हैं ठीक है जोसे coal mines पे depreciation का अलग method होता है ठीक है fixed assets जो coal mines नहीं है उनके ओपर depreciation का अलग method होता है पर हमें 11th के course के accordingly चाहे वो बच्चा कोई CPAC में है या आप EACP में हो या किसी भी बोर्ड के साथ आप related हो चेप्टर की discussion हो रही है जिसमें आपने मेरे previous lecture में bills of exchange का जो basic concept है कि bills of exchange क्यों किया जाता है credit transactions को secure करने के लिए और bills of exchange में parties की involvement कितनी होती है ठीक है यह आपने मेरे previous lecture में बहुत broad में मैंने इसका discussion की है मैं आज के lecture में आपसे इसकी कुछ theoretical point of view से discussion करूँगा कि तहां जो आपको exam में अगर वो theory purpose में question आता है तो आपको वो theoretically भी आप strong होने चाहिए जिसमें bills of exchange को मैं definition आपको read करवाऊंगा bills of exchange का मैं आपको format दिखाऊंगा कि bills of exchange होता कि बनता कैसे actual में और प्रोमिजरी नोट क्या होता है प्रोमिजरी नोट में का format क्या है प्रोमिजरी नोट में पार्टी की involvement क्या है ठीक है तो यह सारी discussion हम करेंगे आज के lecture में तो bills of exchange का जो हमारा chapter चल रहा था तो इसके regarding यह पहले एक मैंने एक slide बनाई हुई है कि bills of exchange में basically एक customer है वो उसको acceptance चाहिए तो मतलब जब acceptance receive करेगा the person who draws the bill is known as drawer जब drawer को acceptance receive हो जाएगी तो bills of exchange का जो proper procedure है जो process है वो complete हो जाएगा ठीक है और उसके बाद हम इसकी जड़ा पहले theoretical discussion करते हैं देखो आपको अगर यह पूछा जाए define bills of exchange को define करके दिखाओ तो bills of exchange को कैसे define किया जाएगा मैंने आपको act का नाम बोला था जो कानून है इसके उपर negotiable instruments after 1881 ठीक है उसका बेटे section number 5 है section number 5 of the negotiable instruments after 1881 bill of exchange is defined मतलब मैंने आपको एक चीज पहले भी समझाई थी कि जब भी हमने accountancy में कोई definition देनी है normally जब आप 10th standard में थे या इससे नीचे वाले standard में थे आपको जब science में कोई definition देनी होती थी तो कोई author की या कोई scientist की definition होती थी ठीक है बट हमारी accounting में इस commerce field में जो definitions होती है accountancy में business studies और मैं economics की बात नहीं कर रहा वहाँ पर तो author की definitions होएगी पर हमारी accountancy में अगर कोई definition होएगी या तो वो कानून में होएगी act में होएगी या वो हमारे accounting standards के accordingly होएगी ठीक है क्योंकि यही दो main जीजे हैं जिनके ओपर सारा accounts based है ठीक है तो इसलिए section 5 of the negotiable instrument act 1881 a bill of exchange is defined as an bills of exchange को section 5 में negotiable instrument act 1881 ने कैसे define की है सबसे पहले तो जी an instrument in writing ये एक writing में instrument होना चाहिए इसका मतलब आपको अगर mcq में कोशन ये पूछा जाए कि can oral bills of exchange is acceptable or not या bill of exchange is in oral form या verbal form oral को verbal भी बोलते हैं हम या अगर bills of exchange hourly हो एक पार्टी का दूसरी पार्टी से या verbally हो या वो bills of exchange valid माना जाएगा तो आपका अंसर होएगा false वो bills of exchange valid नहीं है तो कि bills of exchange का जो document है as per section 5 of the negotiable instrument 1881 it should be in writing वो writing form में होना चाहिए ठीक है उसके बाद an unconditional order अब unconditional order का मतलब क्या है ये देखो for example मैं यहाँ पर एक example बनाता हूँ कि मान दो जी एक Mr. X है इसने goods sale की Mr. Y को ठीक है अब पैसे किसने लेने है Mr. X ने लेने है तो ये person draw करेगा bill Mr. Y पे ठीक है और वाई इसकी क्या देगा acceptance यही सीन होना चाहिए bills of exchange में ठीक है ना जिस person ने पैसे लेने है बेसिकली उसने bill draw करने और जिसने पैसे देने होते है उसने उस bill को क्या करना है accept करने तो Mr. Y ने इस bill की acceptance जब करनी है तो मान लो जी कि अगर one lakh रुपीस की यह sale होई हो ठीक है मान लेते हैं कि एक लाख रुपे का bill बन है तो एक लाख रुपे की बेटे अगर यह sale होई है तो understood है why ने one lakh रुपीस देना है अब why कोई condition नहीं लगा सकता कि मैं एक लाख रुपे तब दूँगा अगर आप मेरे को 10% discount देते हो मैं एक लाख रुपे तब पे करूँगा अगर for example आप मेरे को दो लाख की goods और sale करोगे तो it is an unconditional order इसके ओपर why कोई condition नहीं लगा सकता ठीक है कि मैं पैसे मैं acceptance तब दूँगा अगर यह मेरी condition फुलफिल हो ठीक है ना Mr. X ने sale की है Mr. Y को one lakh रुपीस की तो बस ठीक है अब why की responsibility है कि उस बिल को accept करके Mr. X को भेज़ दे accept any condition कि Mr. Y के पास यहां पे कोई भी power नहीं है कि वो एक condition लगाए तो इसको जो यह acceptance देनी पड़ेगी वो unconditionally देनी पड़ेगी यह unconditional है ठीक है कि कोई भी condition जो है पैसे देने वाला person नहीं लगाएगा तो इसी लिए law में लिखा हुआ है An instrument in writing containing an unconditional order signed by the maker अच्छा maker कौन हुआ यहां पे Mr. X हो गया maker ठीक है न जिसको हम drawer भी बोलते हैं signed by the maker मतलब यह हो गया कि Mr. X के sign होने जरूरी है जी अगर without sign bill of exchange होएगा तो वो valid नहीं होएगा एक एक पॉइंट को बेटे आप पकड़ो इसी में से ही आपके MCQ questions और one mark question बन जाएंगे मैं guarantee null बोल रहे हैं पहला question की बन रहे है क्या वो bills of exchange verbally और और औरली हो सकता है answer है no it should be in writing दूसरा question क्या bills of exchange में कोई condition लग सकती है answer है no it is an unconditional order तीसरा question it should be signed by the maker ठीक है यहीं से तो question बननी है ठीक है उसके बाद क्या लिखा जी directing a certain person कि वह यह direct किया गया मतलब Mr. X ने यह direct किया Mr. Y को कि तूने मेरे को पैसे देनी है तो certain person यहाँ पे कौन होएगा Mr. Y कि वाई साब signed by the maker directing a certain person मतलब maker ने sign करके दूसरे बन्दे को यह direction दी है to pay a certain sum of money जो भी sum of money मतलब जैसे यहाँ पे हमने one lakh rupees sum of money को example में लिया है तो to pay a certain sum of money कि तूने मेरे को यह certain sum of money पे करनी है वो एक लाग हो दो लाग हो पांच लाग हो कुछ भी हो सकती है ठीक है only to or to the order of a certain person और to the bearer of the instrument अब इसका क्या बतलब है कि यह जो bills of exchange है ठीक है यह bills of exchange है यह person accept करके इस bill की payment किसको करेगा certain person कौन हो गया Mr. X only or to the order of a certain person or to the bearer of the instrument मतलब यह हो गया कि Mr. Y ने इस bill की acceptance करके certain person यहाँ पे कौन है Mr. Y उसने इस bill की acceptance करनी है only to मतलब सिरफ Mr. Y इस bill की acceptance कर सकता है only to कि सिरफ आप जिसको मैंने यह bill draw किये उसी की responsibility है कि उसको accept करने only to लिगे न or to the order of a certain person लेरोरी जी कि उसी certain person ने उस bill की क्या करनी है payment करनी है or to the bearer of the instrument or to the bearer of the instrument पता क्या होता है कि यह bill अगर कल को हमने किसी को transferable mode में लेके आना है जैसे मालनो Mr. X ने अगर यह bill किसी और को आगे transfer करना है तो Mr. Y को इस चीज़ पे कोई भी objection नहीं होई मतलब यह हो गया इस bill की acceptance Mr. Y देगा in simplified language third line कम आपको मतलब समझाऊं कि in simplified language Mr. Y इस bill की acceptance देगा or to the bearer of the instrument यह instrument जो है वह bearer form में है यह accept करके Mr. Y को देदेगा Mr. Y अगर इस bill को आगे endorse करना चाता है मालनो Mr. C को Mr. Z को को वो कर सकता है यगर Mr. X अगर इस bill को endorse करना चाता है तो आगे वो किसी भी person को यह bill endorse कर सकते है तो we discussed इस chapter को हमने basically two parts पे divide किया ठीक है और एक part हम आपसे पहले discussion करेंगे part A final accounts without adjustments जिसमें हम topic number one basic discussion of financial statements यह बेटे हमारी पहली discussion अब आपसे start आगी हाजी बेटे अब हम आपके साथ topic number first के discussion करते है topic number first क्या है basic discussion of financial statements ठीक है कि सबसे पहले हमें final accounts की एक पहले basics level clear होने जाहिए कि final accounts होता गया है और financial statements अच्छा financial statements का ही ना दूसरा ना final accounts है यह वाने अभी बोला था आपको ठीक है topics to be discuss में भी कि financial statements actually उसकी जो full form है ना final accounts की उसका नेव है financial statements ठीक है और financial statements को ही हम प्यार से क्या बोलते है final accounts ठीक है financial statements also known as final accounts ठीक है जी अब पेटे यह financial statements होती के है हम पहले इसकी ज़रा basic level से discussion करते हैं कि यह financial statements क्या होती है ठीक हो हम सभी ने 11th standard में जब अपना first chapter समझा था कि जिसमें theory base of bookkeeping and accounting ऐसे concepts होते हैं और उसमें एक distinction भी होता है bookkeeping और accounting का क्या difference होता है और उसमें बेटे एक और question आता है हमारा एक और topic की coverage होती है जिसमे process of accounting होते है तो process of accounting में सबसे पहला जो एक बार मैं आपको ज़रा सारे वो process को एक बार आपके सामने ज़रा scene create करूँ सबसे पहला जो हमारा step होता था महाँ पे कि हमने ये देखना होता था identification of transactions and events कि सबसे पहला काम तो एक accountant का ये होता है कि उसके transactions को watch करना है और transactions कौन सी होनी चाहिए business nature financial transactions होनी चाहिए ठीक है मतलब business के related जो financial transactions है मतलब money related जो terms है ठीक है which have some involvement of money which have some monetary expects कि जिसमें कुछ monetary aspects होएंगे money की involvement होएगी और वो business के related होनी चाहिए तो वो business related financial transactions को हमने सबसे पहले watch करना है ठीक है फिर पेटे हमारा second step महाँ पे क्या था process of accounting में कि उसमें हमारा जो second step ये था identified transactions की जो transactions को हमने identify किया था उसको हम record करेंगे और recording करने का procedure क्या था कि मेरे को उसकी journal entries पास करनी ठीक है तो उसके लिए अमने journal entries के concept आपसके से discussion की हुई है ठीक है मतलब आपने पढ़ा होएगा lemon standard में उसको और फिर बेटे जो हमारा third number step था महाँ पर जब recording का हमारी complete हो जाती है journal book हमारी prepare हो जाती है तो फिर हमारे को third step में classification करनी होती है recorded transactions की पहला step यह हो गया identification of transactions दूसरा step क्या हो गया recording of identified transactions कि जो transactions identify हो चुकी है उनकी अब क्या करो recording और recording हमने कहां पर करनी है journal book में फिर बटे recording करने के बाद वो transactions recorded हो गई और recorded transactions को हमने क्या करना है classified तो वहाँ पर हमारा step क्या आ गया classification of recorded transactions कि जो transactions record हो चुकी है ठीक है उनकी अब क्या करो classification और वो classification सारी हमने कहां पर की थी ledger book में उसके लिए हमने ledger accounts वेटे open किये थे हर एक transaction के जिस भी nature की transaction है उसका एक ledger account open हो गया जैसे rent के लिए rent account salaries के लिए salaries account purchases के लिए purchases account assets के लिए assets account अगर assets में machinery है machinery account furniture है तो furniture account sales के लिए sales account मतलब number of या nature of जैसी transactions हा रही है उतने number of accounts हमारे कहां पर open हो गए थे ledger और जब ledger में हमने classification कर ली उसके बाद बेटे हमने next step की तरफ move किया था जिसमें हमने किया था summarizing of classified accounts कि जो accounts classified हो चुके है मतलब जो accounts हमारे ledger book में prepare हो चुके है तीक है उसको अग summarize करो उसकी एक summary बनाओ और वो summary हमने कहां पे बनाई थी trial balance मतलब step by step वो चारा चल रहा था ना कि पहला step transactions को identify करो ठीक है second step हो गया कि उसकी recording करो journal में करो third step हो गया उसकी classification करो कहां में करो ledger में करो ठीक है और classify करने के बाद अब इतनी मोटी हमारी ledger book prepare हो गई तो मेरे को अपने profit or loss निकालने के लिए इतनी मोटी ledger book को थोड़ी देखना होता है तो फिर हम क्या करते हैं वो ledger book की summary बना लेते हैं summarized, summarization तो किसकी summarization हमने की ledger accounts की ठीक है तो वो कहां पे बिटे हमारी prepare होई थी वहां पे एक list of accounts prepare हुए थे वो list of accounts कहां से उठाए गए थे ledger book से full slabos lectures जो असी NCRT pattern दे accordingly record करवाए होई हैं जिदे विच सारे boards था slabos covered है CBSC board और सारे state boards था slabos असी cover करके चल रहे हैं जिदे विच ए सारे lectures तो अनो full HD form दे विच तो अड़े mobile दे उपर तो अड़े computer दे उपर तो अड़े laptop दे उपर साड़ी google drive दे थे थू pen drive दे थू या साड़ी mobile app दे थू जो साड़ी play store दे भी available है और apple users दे लई भी जो iPhone users ने उना वस्ते भी साड़े को ले option available है तो उसी ये सारे lectures दे prices screen दे देख रहे हो जिदे विच तो अनो सारे labels दे lectures full HD form दे विच मिलांगे नाली साड़े live doubt clearing sessions भी मिलांगे और नाली यासी online tests जड़े असी conduct करांगे ओधा भी तो अनो benefit मिलेगा तो नाल यासी test दी जड़े साड़े expert teacher discussions करंगे ओवी ये दे विच included ने जड़े जड़े